नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। integrated portal तैयार करने वाला देश का पहला राज्य बना Bihar. Corona से बचाव के लिए Bihar में booster dose पर दिया जाएगा जोर। Bhagalpur को लेकर Sanjay Mishra ने कही ये बात। Land for job scam पर बोली Priyanka Gandhi. वनडे विश्व कप को लेकर ICC ने जारी किया schedule. इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। integrated portal तैयार करने वाला देश का पहला राज्य बना Bihar. बीते दिन अधिवेशन भवन में श्रम संसाधन मंत्री सुरेंद्र राम के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार Bihar देश का पहला राज्य बन गया है जिसने लेबर सेस का भुगतान करने के लिए portal लॉन्च किया है। बता दें कि यह portal इंडियन बैंक के सहयोग से तैयार किया गया है, जिसका उद्घाटन बीते दिन श्रम संसाधन मंत्री सुरेंद्र राम के द्वारा किया गया। बता दें कि इस portal के लॉन्च होने से फोन सेट से लोकेशन ट्रेन करना आसान हो जाएगा और लोग घर बैठे सेस जमा कर सकते हैं। मालूम हो कि राज्य के एक फीसदी लोगों को सरकार के द्वारा चलाई जा रही योजनाओं का लाभ नहीं मिल पाता है। इसी को लेकर बीते दिन मंत्री ने अधिकारियों को चेतावनी देते हुए कहा कि अपनी पीठ को थपथपाने के बजाय ऐसा काम करें जिससे लोग आपकी सराहना करें और श्रम संसाधन सरकार का सबसे बेहतर विभाग बनकर उभरे। आज Navratri के पांचवें दिन Maa Skandamata की पूजा। आज Navratri का पांचवा दिन है और ऐसे में आज के दिन Maa Skandamata की पूजा की जाती है। बता दें कि मां दुर्गा के पंचम रूप को Maa Skandamata के नाम से इसलिए जाना जाता है क्योंकि वह स्कंद कुमार यानी कार्तिकेय की माता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Maa Skandamata कमल के पुष्प पर विराजित रहती हैं, जिस वजह से इन्हें पद्मासना की देवी और विद्या वाहिनी दुर्गा देवी भी कहा जाता है। लोगों के बीच ऐसी मान्यता है कि अगर सच्चे मन और विधि विधान से स्कंद माता की पूजा की जाती है तो संतान की प्राप्ति होती है। इसके साथ ही माँ की कृपा से घर में सुख, शांति और समृद्धि कायम रहती है। रिश्वत लेते सेंट्रल एक्साइज अधीक्षक गिरफ्तार। सीबीआई की टीम के द्वारा Bihar के मोतिहारी जिले के सेंट्रल एक्साइज अधीक्षक को रिश्वत लेते रंगे हाथ गिरफ्तार किया गया है। बता दें कि गिरफ्तार किए गए अधीक्षक की पहचान संजय सिंह के रूप में की गई है। दरअसल मिली जानकारी के अनुसार सेंट्रल एक्साइज अधीक्षक के द्वारा मोतिहारी में एक इलायची कारोबारी से साठ हजार रुपए रिश्वत की मांग की जा रही थी, जिसकी शिकायत कारोबारी के द्वारा निगरानी विभाग को की गई, जिसके बाद निगरानी विभाग की टीम के द्वारा सेंट्रल एक्साइज अधीक्षक संजय सिंह को रिश्वत लेते हुए रंगे हाथ गिरफ्तार किया। Ram Navami पर Bihar की राजधानी में दिखेगा कुछ खास। Ram Navami आने में अब कुछ ही दिन बाकी रह गए हैं। ऐसे में इस बार Ram Navami के मौके पर Bihar की राजधानी पटना में लोगों को बहुत कुछ खास दिखने वाला है, जिसमें सबसे मुख्य आकर्षण विभिन्न मोहल्लों से निकलने वाली मनमोहक और प्रभु श्री राम के जीवन चरित्र को प्रदर्शित करने वाली प्रेरक झांकियां शोभा यात्रा शामिल है। इसके साथ ही पंजाब से 11 सदस्यीय टीम पटना आ रही है, जो यहां आकर सिखों की पारंपरिक युद्ध कला गतका को प्रदर्शित करेगी। शोभा यात्रा का अन्य मुख्य आकर्षण का केंद्र भिखना पहाड़ी शोभा यात्रा समिति की ओर से निकाली जाने वाली 20 फुट की हनुमान जी की झांकी होगी। इसके अलावा 29 मार्च को डाकबंगला चौराहा पर इलाहाबाद के विश्वास राज्य की टीम और बनारस की पारुल नंद के द्वारा संध्या 6 बजे से भजन संध्या का आयोजन किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस बार राजधानी के अलग अलग हिस्सों से निकलने वाली झांकियों की संख्या उनचास होगी, जो अब तक की सबसे सर्वाधिक झांकियां है। मालूम हो कि Ram Navami के मौके पर पटना में स्थित महावीर मंदिर में पुरुषों और महिलाओं के लिए अलग अलग लाइन का इंतजाम किया जाएगा। कोरोना से बचाव के लिए Bihar में booster dose पर दिया जाएगा जोर। एक बार फिर से पूरे देश में कोरोना के मामले बढ़ते जा रहे हैं। ऐसे में इससे बचाव करने को लेकर Bihar में स्वास्थ्य विभाग के द्वारा टीकाकरण अभियान पर जोर देने का निर्णय लिया गया है। बता दें कि इसके लिए विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत के द्वारा सभी सिविल सर्जनों को यह निर्देश दे दिया गया है कि वे टीकाकरण को लेकर विशेष अभियान चलाएं, जिससे लोगों को टीकाकरण के फायदे के बारे में जानकारी मिल सके और वे लोग booster dose ले सके। उन्होंने कहा कि राज्य में पहले और दूसरे डोज की स्थिति तो ठीक है, लेकिन booster dose लेने वाले लोगों की संख्या काफी कम है। यही वजह है कि अभियान चलाकर लोगों को booster dose लेने के लिए प्रेरित किया जाएगा। इन सबके साथ ही स्वास्थ्य विभाग के द्वारा कोरोना वायरस के लिए एडवाइजरी गाइडलाइन भी जारी किया गया है। Bhagalpur को लेकर sanjay misra ने कही ये बात। Bihar के Bhagalpur से पुराने रिश्ते को बताते हुए बॉलीवुड के मशहूर अभिनेता व वरिष्ठ रंगकर्मी sanjay misra के द्वारा कहा गया है कि वह उनका ननिहाल है, जहां सभी मामा और भाई रहते हैं। इसके साथ ही उन्होंने Bhagalpur को लेकर देशी अंदाज में कहा कि यहां का हरियर का तरकारी यानी कि हरी सब्जी की बहुत याद आती है। उन्होंने कहा कि यहाँ तो आज के समय में भी बहुत फ्रेश तरकारी मिलती है। बचपन से तिलका मांझी में हरियर का तरकारी खरीदते रहे हैं और ममेरा भाई अमित व सुमीत सिल्क सिटी Bhagalpur में तैयार सिल्क के कपड़े भेंट करते हैं। उन्होंने कहा कि Bhagalpur से जुड़ी यह सभी बातें उन्हें मुंबई में बहुत खलती है। यही वजह है कि वह समय समय पर अपनी याद को ताजा करने के लिए Bhagalpur आते रहते हैं। बता दें कि ये सभी बातें sanjay misra के द्वारा एक अखबार से खास बातचीत में कही गई। PM Modi ने मन की बात कार्यक्रम में बताया ऑर्गन डोनेशन का पुण्य काम। PM Modi ने मन की बात कार्यक्रम में बताया ऑर्गन डोनेशन को पुण्य काम। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा वर्ष 2023 के तीसरे मन की बात कार्यक्रम को संबोधित किया गया। बता दें कि इस दौरान उन्होंने अंगदान को पुण्य काम बताया है। उन्होंने कहा कि अंगदान करने के पीछे किसी भी व्यक्ति का यही भावना होता है कि दुनिया को छोड़ने से पहले किसी की जान बचाई जाए। अंगदान का महत्व वे लोग बहुत अच्छे से जानते हैं जो अंगदान का इंतजार करते हैं। उन्हें पता होता है कि इस इंतजार में एक एक पल काटना कितना मुश्किल होता है। बता दें कि इस दौरान उन्होंने पंजाब की अबाबत कौर के माता-पिता से और झारखंड के स्नेहलता चौधरी के बेटे से फोन पर बातचीत की। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अबाबत केवल उनचालीस वर्ष की है और उनके माता-पिता ने ऑर्गन डोनेशन का फैसला ले लिया है, जिसके बाद अब अबाबत पूरे देश में ऑर्गन डोनेट करने वाली सबसे कम उम्र की बच्ची बन गई है। Bihar की 102 जल जांच प्रयोगशालाओं को NABL से कराया जाएगा accredited. बीते दिन शनिवार को पीएचईडी के अभियंता प्रमुख विशेष सचिव अशोक कुमार के द्वारा सहायक अभियंता रसायनज्ञ प्रयोगशाला सहायक के प्रशिक्षण कार्यक्रम का उद्घाटन करने के दौरान यह जानकारी दी गई कि Bihar के हर घर नल का जल योजना के तहत राज्य के कुल 102 जल जांच प्रयोगशालाओं को इस साल अभियान चलाकर NABL से accredited कराया जाएगा। उन्होंने कहा उन्होंने कहा कि हर घर नल का जल के सफल क्रियान्वयन के बाद अब Bihar सरकार का लक्ष्य है कि जलापूर्ति योजना का दीर्घकालीन अनुरक्षण किया जाना है।
आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य में एक राज्य स्तरीय जल जांच प्रयोगशाला, अड़तीस जिला स्तरीय जल जांच प्रयोगशाला, पचहत्तर अवर प्रमंडल जल जांच प्रयोगशाला और नौ मोबाइल जल जांच प्रयोगशाला है, जिनमें से राज्य और एक ग्यारह जिला स्तरीय जल जांच प्रयोगशाला को पहले ही NABL accredited कराया जा चुका है। वहीं बाकी बचे जल जांच प्रयोगशाला को इस वर्ष करा दिया जाएगा। Patna airport से Chandigarh की सीधी हवाई सेवा हुई बंद। एक तरफ जहां आज यानी कि 26 मार्च से देवघर एयरपोर्ट से Patna airport के लिए सेवा शुरू हुई है, तो वहीं दूसरी ओर Chandigarh से पटना आने और यहां से भुवनेश्वर जाने वाली विमान सेवा को बंद कर दिया गया है। बता दें कि इसकी जगह अब रांची से पटना आने वाली इंडिगो की फ्लाइट सीधे भुवनेश्वर जाएगी और भुवनेश्वर से पटना होकर वापस रांची पहुंचेगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पहले Patna airport से एक ही विमान रांची जाती थी, लेकिन अब यह संख्या बढ़कर दो हो गई है। मालूम हो कि Patna airport से चार फ्लाइटें शुरू हो गई हैं, जिनमें एयर इंडिया दिल्ली से Patna, IndiGo Ranchi Patna Bhubaneswar, IndiGo Bhubaneswar Patna Ranchi और इंडिगो देवघर पटना देवघर शामिल है। स्वास्थ्य विभाग मिशन 60 का भाग दो करेगा लॉन्च। बहुत जल्द ही स्वास्थ्य विभाग के द्वारा सदर अस्पतालों के लिए लॉन्च किए गए मिशन 60 का भाग दो लॉन्च किया जाएगा। बता दें कि स्वास्थ्य विभाग के द्वारा मिशन 60 के भाग दो को लॉन्च करने का समय का जो निर्णय लिया गया है वह अप्रैल महीने में है। बता दें कि इसके तहत अस्पतालों में बुनियादी कामों को पूरा किया जाएगा ताकि मरीजों को उपचार कराने में किसी प्रकार की असुविधा न हो। इसके अलावा अस्पतालों में आने वाले मरीजों की सहायता के लिए I help you desk का भी निर्माण करवाया जाएगा ताकि मरीज यहां आकर अपनी किसी भी सवाल का जवाब पा सके। साथ ही अस्पतालों में साफ सफाई पर भी विशेष रूप से ध्यान दिया जाएगा और साइनेज लगाए जाएंगे ताकि लोग उसे पढ़कर संबंधित वार्ड तक आसानी से पहुंच सके। वहीं सुरक्षा को देखते हुए अस्पतालों में सीसीटीवी भी लगाए जाएंगे। इसके अलावा स्वास्थ्य विभाग के द्वारा यह भी तैयारी की जा रही है कि अस्पतालों में काम करने वाले सभी कर्मियों को एक ड्रेस कोड दिया जाए जो कि चिकित्सक व नर्स की तर्ज पर होगा ताकि लोग उनकी पहचान आसानी से कर सकें। Bihar में बाधित हुआ रेल परिचालन। Bihar में आज सुबह सुबह गया गोमो रेलखंड पर एक बड़ा हादसा होने से बच गया और गनीमत यह रही कि सिर्फ रेल परिचालन ही पारित हुआ। बता बता दें कि इस घटना से जुड़ी मिली जानकारी के अनुसार हीरो डी के पास रेल पटरी लोड कर जा रही एक मालगाड़ी पर लदी पटरी अचानक से बाहर निकल गई और उसी दौरान बगल की लाइन से गुजर रही एक अन्य मालगाड़ी से टकरा गई, जिस वजह से दोनों लाइनें अचानक बाधित हो गई। इसके साथ ही लोगों का यह भी कहना है कि रेल पटरी लोड मालगाड़ी से पटरी का एक टुकड़ा टक्कर बगल की पटरी से गुजर रही मालगाड़ी से टकरा गया था, जिससे दोनों गाड़ियों को हादसे का शिकार होना पड़ा। हालांकि हादसे की सूचना मिलने के बाद रेल अधिकारियों का दल घटनास्थल पर पहुंचा और इस हादसे में किसकी लापरवाही रही है उसकी जांच की जा रही है। जमीन के बदले नौकरी मामले को लेकर Sushil modi ने आरजेडी जदयू को लपेटा। बीते दिन शनिवार को जमीन के बदले नौकरी घोटाले मामले को लेकर सीबीआई के द्वारा तेजस्वी यादव से कई सवाल पूछे गए। तो वहीं एक तरफ जहां आरजेडी का कहना है कि तेजस्वी यादव पर यह कार्रवाई केंद्र सरकार के द्वारा बदले की भावना से करवाई जा रही है, तो वहीं दूसरी ओर बीजेपी का कहना है कि यह सभी कानूनी प्रक्रिया है।
वहीं एक बार फिर Bihar के पूर्व सीएम और बीजेपी के वरिष्ठ नेता Sushil modi के द्वारा इस मामले को लेकर जदयू और आरजेडी पर तंज कसते हुए कहा गया है कि जिन लोगों के द्वारा सीबीआई को घोटाले से संबंधित सबूत दिए गए थे, आज वही लोग इस पूरे मामले पर सियासत कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि ललन सिंह और जदयू के शरद यादव के द्वारा यूपीए सरकार के प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह को ज्ञापन देकर सीबीआई जांच की मांग की गई थी और बाद में ललन सिंह ने नीतीश कुमार के इशारे पर सीबीआई को पुख्ता सबूत भी उपलब्ध कराया था, लेकिन आज खुद जदयू इस पूरे मामले में राजनीति कर रही है। तेजस्वी को बताना चाहिए कि आखिर फ्रेंड्स कॉलोनी में 150 करोड़ के मकान के मालिक वे कैसे बने, सीबीआई इसका जवाब चाहती है, लेकिन राजद और जदयू भ्रष्टाचार से जुड़े इस मुद्दे पर राजनीति कर रही है। Land for job scam पर बोली Priyanka Gandhi. जमीन के बदले नौकरी मामले को लेकर बीते दिन Bihar से उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव से सीबीआई के द्वारा लगभग 9 घंटे तक पूछताछ की गई। वहीं दूसरी ओर सीबीआई ने लालू यादव की बड़ी बेटी मीसा भारती से भी कई घंटों तक पूछताछ की, जिस पर अब राजनीतिक गलियारों में चर्चा तेज हो गई है। वहीं अब इस कड़ी में कांग्रेस महासचिव Priyanka Gandhi के द्वारा ट्वीट कर तेजस्वी यादव को सपोर्ट करते हुए केंद्र सरकार पर आरोप लगाया गया है। उन्होंने कहा कि भाजपा इस देश से विपक्ष और लोकतंत्र खत्म करना चाहती है, इसलिए लगातार विपक्ष के लोगों की आवाज पर हमला कर रही है। Bihar के उप मुख्यमंत्री श्री तेजस्वी यादव और मीसा भारती जी को एजेंसियों द्वारा प्रताड़ित किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि लोकतंत्र पर हो रहे हमले के खिलाफ हम सब एकजुट हैं। वनडे विश्व कप को लेकर ICC ने जारी किया schedule. ICC के द्वारा वनडे विश्व कप 2023 को लेकर क्वालिफायर मुकाबलों के लिए schedule जारी कर दिया गया है। बता दें कि इस बार वनडे विश्व कप का आयोजन भारत में किया जा रहा है, जिसका सबसे पहला मैच 5 अक्टूबर को खेला जाएगा, तो वहीं सबसे अंतिम और फाइनल मैच 19 नवंबर को खेला जाएगा। बता दें कि ICC के द्वारा क्वालिफायर मुकाबलों के लिए जारी किए गए schedule के अनुसार विश्व कप के प्लेऑफ क्वालिफायर मुकाबलों का आगाज 26 मार्च से होगा, जो कि 5 अप्रैल तक चलेगा। बता दें कि पहला मुकाबला 26 मार्च को नामीबिया और अमेरिका के बीच खेला जाएगा, तो वहीं 27 मार्च को जर्सी बनाम कनाडा, 29 मार्च को कनाडा बनाम यूएसए और पीएनजी बनाम नामीबिया, 30 मार्च को नामीबिया बनाम जर्सी और यूएसए बनाम यूएई, 1 अप्रैल को यूएई बनाम कनाडा और पीएनजी बनाम जर्सी, 2 अप्रैल को पीएनजी बनाम यूएसए और नामीबिया बनाम यूएई, 4 अप्रैल को कनाडा बनाम नामीबिया और यूएसए बनाम जर्सी, वहीं 5 अप्रैल को कनाडा बनाम पीएनजी के बीच खेला जाएगा। मालूम हो कि इस क्वालिफायर मुकाबले में कुल 6 टीमें एक दूसरे के साथ भिड़ने वाली हैं। जानिए आज Bihar में क्या है petrol diesel के रेट। Bihar में आज यानी रविवार को petrol diesel के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज petrol एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और diesel चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में petrol एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और diesel चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में petrol की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और diesel पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। Bhagalpur में petrol की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और diesel कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में petrol की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और diesel की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में petrol का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां petrol एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और diesel छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है।
बीते दिन हमारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, सुनील कुमार, इंद्रजीत पंडित, दीपक, शंकर मुखिया, कमलेश शर्मा, मृत्युंजय कुमार, कुमारी संजना, उमेश ऋषिदेव, कुश कुमार यादव, खुशबू कुमारी, नुन्नू कोलू कुमार, जितेंद्र ठाकुर, शंकर आर्य, अर्जुन राम, संजीत कुमार सुमन। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार किसी के जीवन में अंगदान कितना महत्व रखता है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।